नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का तो हम यहाँ पे बालकनी में सेप्टी ग्रिल लगा रहे हैं यह चार फिट की बालकनी है हमारी और यह 9 इंच ब्रिक वर्क करके अंदर अंदर सवा तीन फिट मिल रहे हैं तो इसको हम बाहर से पूरा पैक करने वाले तो यहाँ पर हमने दो बाई एक पाइप लिए है तो साथ पिट आए आने वालकनी के तो इस तरह से साड़े साथ फिट की कटिंग और यह पाइप का दोनों तरब से पाइप को हमने पैक किया है यह सी टाइप तो यह दिखे इस तरह से यह पिटिंग हो रही है यह फेस से मतलब प्लैश्टर के फेस्ट दिवार के फेस्ट से दो इंच पाइप बाहर आने वाले वर्टिकल इसलिए दो इंच बाहर निकाल आए और बाद में यह ड्रील मारके दो इंच प्लम्बिंग नेल्स जो आते हैं बड़े वाले तो उसको हम विडिटिंग करने वाले यह प्रेव तो बालकनी का ग्रील का डिजाइन आप 12 mm स्क्वेर बार में भी कर सकते हैं तो पाइप में थोड़ा सॉलिड दिखता है और वालकनी का फिल आता है इसको तो इस तरह से यह फ्रेम सी फ्रेम विल्डिंग हो रही है इस तरह से यह फ्रेम उपर की तरफ बीम को आ जाएगी यह देखें दो दो फिट पर हमने यह नेल्स लगा के विल्डिंग किया इसको यह प्लैस्टर से पहले भी कर सकते खाली पाइप की जगह पट्पी लागा सकते आप यह तो एंगल लागा सकते और यह दिवार को पूरी फिट हो गई यहां पर एक पाइप आएगी खड़ी यह देखें तो सब दो बाई एक की पाइप है और बाद में हम इस तरह से यह तिन-तिन इंच पर पाइप को विल्डिंग किया है देहां कि अधर की साइट से बालकनी고 आएगा इसा कि कुछ कि कि आप यहां पर ग्रैणेट डाल सकते यह देखे दो इंच गया दिवार से मतलब दिवार की फिच से 2 इंच पाइप बहार आ गई और यहाँ पर ग्राइनाट डाल सकते ही वो लेवल पर पाइप की लेवल तक और यह बाहर की तरफ से विव यह देखें उपर नीचे तीन तीन नीच पाइप आ गई यह बालकनी से और यह काफी आच्छा दिखता है और इसका खर्चा देट सो रुपई स्क्वेर फूट तक जाता है मतलब हमारी यहाँ पर दस बारा आजार रुपई की पाइप गई और साथाजार रुपई मजूरी तो बीस अधर में एक बालकनी का हो गया बर्डी बालकनी का और एक बालकनी दूसरी एक साइड से पैक है तो उसका थोड़ा तीन अजार रुपई कम गया